नमस्कार दोस्तों, ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन यानी कि बीबीसी के दिल्ली और मुंबई के दफ्तरों पर मोदी सरकार के इनकम टैक्स विभाग का सर्वे यानी पड़ताल चल रहा है। इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं दोस्तों, दिल्ली के दफ्तर में इनकम टैक्स विभाग जो है घुस गया है। उनके तमाम पत्रकारों से और जो उस दफ्तर में काम करने वाले लोगों से मोबाइल फोन्स जब्त कर लिए गए हैं। उनको यह हिदायत दी है कि वो किसी से बात ना करें, मगर खबर फिर भी बाहर आ ही रही है। बात वहां नहीं रुकी है दोस्तों, मुंबई के दफ्तर में भी लगभग यही हाल है। इस तरह से देश का नाम मोदी सरकार अंतर्राष्ट्रीय तौर पर रोशन कर रही है दोस्तों। और अजीबोगरीब इत्तेफाक देखिए दोस्तों, देश के गृह मंत्री अमित शाह ने आज एएनआई को इंटरव्यू दिया और इस इंटरव्यू में उनसे सवाल पूछा गया था बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री पर, और आप जानते हैं उसका क्या जवाब दिया उन्होंने। अमित शाह ने अपने जवाब में कहा कि देखिए, कुछ लोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पीछे साल 2002 से पड़े हुए हैं और हमारे पास छुपाने को कुछ नहीं है। अमित शाह जी, आपके शब्द हैं कि हमारे पास छुपाने को कुछ नहीं है, तो मेरा आपसे सीधा और सरल सवाल, क्या यह महज इत्तेफाक है कि बीबीसी एक डॉक्यूमेंट्री करता है साल 2002 के गुजरात दंगों पर और आप इनकम टैक्स का सर्वे चला देते हैं या उन पर इनकम टैक्स की पड़ताल शुरू कर देते हैं? मैं यही तो समझना चाहता हूं अमित जी कि यह किसका ब्रेन चाइल्ड है, कौन इतनी महान चीजें सोच रहा है? क्योंकि इससे नुकसान बीबीसी को नहीं है, बीबीसी का रुतबा इससे बढ़ेगा इंटरनेशनली, इससे नुकसान सिर्फ देश की साख को है। अब आप कहेंगे कि जो तानाशाही वाले मुल्क हैं वहां और भी बुरा होता है, बिल्कुल होता है दोस्तों, मगर वो तानाशाही वाले मुल्क जो होते हैं लोकतंत्र होने का ढोंग नहीं रचते, ढकोसला नहीं रचते हैं। हम तो ये दावा करते हैं ना कि हम इस दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र हैं, और आज हम एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बीबीसी जैसे दफ्तर पर जो है इनकम टैक्स का सर्वे कर रहे हैं। वहां के पत्रकारों से हमने फोन जब्त कर लिए हैं, उनको यह तक हिदायत दी है कि आप बाहर जाकर किसी से बात ना करें। मोदी सरकार यह कर क्या रही है? सिर्फ इसलिए क्योंकि 2002 के दंगों के ऊपर बीबीसी एक डॉक्यूमेंट्री लेकर आती है। मैं मोदी सरकार को दो चीजें यहां बताने वाला हूं और दोनों नसीहत के तौर पर ले। याद कीजिए, जब बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री आई थी तब मोदी सरकार ने उस पर अंकुश डालने की कोशिश की थी, यहां तक कि कई लोगों के ट्वीट्स पर भी अंकुश लगाने की कोशिश की थी, चाहे वो डेरेक ओब्रायन हो, प्रशांत भूषण हो, यहां तक कि एक अमेरिकी एक्टर हैं जिनका नाम है जॉन क्यूसैक, उनके भी ट्वीट पर रोक लगा दी गई थी। ये हरकतें मोदी सरकार कर रही थी।
बीबीसी के डॉक्यूमेंट्री पर पाबंदी, मगर हुआ क्या? कई जगहों पर बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री दिखाई गई। आप जानते हैं क्या हो रहा था? टॉरेंट, टॉरेंट एक ऐसी जगह है जहां से आप वीडियोस गैर कानूनी ढंग से डाउनलोड कर सकते हैं, फिल्में डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ लोगों ने जानते हैं क्या बदमाशी की? कुछ लोगों ने यह बदमाशी की कि यह पठान फिल्म है, टॉरेंट के वेबसाइट में जाके कि यह पठान फिल्म है। अब लोगों ने डाउनलोड कर ली, जब खोला तो पता चला वो बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री थी। यानी कि इस देश में लोगों ने खुलकर बीबीसी की वो डॉक्यूमेंट्री देखी। मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, मैंने आज तक नहीं देखी और उसकी वजह क्या मैं आपको बताता हूं। क्योंकि उस बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री में ऐसा कुछ नहीं है जो मैं नहीं जानता था। क्योंकि जब गुजरात में दंगे हुए थे तो उस वक्त बतौर पत्रकार मैं गुजरात गया था और इत्तेफाकन उस वक्त मैं बीबीसी में ही काम करता था, बीबीसी वर्ल्ड सर्विस लंदन में। तब मैं भारत आया था और गुजरात दंगों की मैंने रिपोर्टिंग की थी। तो मुझे उस डॉक्यूमेंट्री में कुछ ऐसा दिखा नहीं कि मुझे दोबारा उसे देखना है। मगर इस सरकार ने उस पर पाबंदी लगाई। नतीजा क्या हुआ? वो डॉक्यूमेंट्री घर घर देखी जाने लगी। और अब जो दूसरी आपने हरकत कर दी है वो है बीबीसी के दफ्तर पर इनकम टैक्स सर्वे या इनकम टैक्स पड़ताल। यह बहुत बुरी तरह से बैकफायर करने वाला है दोस्तों, मैं आपको बतला दूं, क्योंकि दुनिया में जो जो देश बड़े लोकतंत्र होने का दावा करते हैं ना, वो बीबीसी के दफ्तर पर इस तरह से इनकम टैक्स का सर्वे नहीं करते हैं। पाकिस्तान में भी, जहां तक मुझे याद है, पाकिस्तान के पिछले 60-70 साल के इतिहास में बीबीसी के दफ्तर पर आज तक इनकम टैक्स का सर्वे नहीं हुआ है। और यह हरकत मोदी सरकार कर रही है दिल्ली और मुंबई के उनके दफ्तरों में। आज मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, क्या मोदी सरकार बुरी तरह से बौखला गई है? जैसे ही संसद में मोदी अडानी भाई भाई के नारे लगते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बौखलाहट अलग-अलग सूरतों में सामने उभर कर आती है। आप राहुल गांधी के भाषण को 18 जगह से लोकसभा से हटा देते हैं। निशिकांत दुबे, जो कि भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं झारखंड से, वो खुलेआम धमकी देते हैं कि राहुल गांधी की लोकसभा की सदस्यता को हम खत्म कर देंगे। इस तरह से धमकियां दी जा रही हैं दोस्तों। ये हो क्या रहा है मैं समझना चाहता हूं। और अब बीबीसी के दफ्तर में रेड। पहली बात, आप राहुल गांधी के भाषण को नोच देते हैं संसद के अंदर। दूसरी बात, आप उनके लोकसभा की सदस्यता को रद्द करने की धमकी देते हैं। और ये हैं कौन निशिकांत दुबे इस तरह की धमकी देने वाले? तीसरी बात, आप बीबीसी के दफ्तर पर इनकम टैक्स की का सर्वे चलवाते हैं। ये तमाम मुद्दे हैं जिसे हम मुंह नहीं मोड़ सकते, क्योंकि हो क्या रहा है दोस्तों, ये तमाम हरकतें करके आप देश की साख को नुकसान पहुंचा रहे हैं।
क्योंकि ये खबरें अब तमाम जगहों पर चर्चा होंगी। अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विश्व गुरु बनना चाहते हैं तो माफ कीजिएगा मोदी जी, विश्व गुरु बनने का यह तरीका बिल्कुल गलत है। यह मत सोचिए कि बदनाम ही सही नाम तो होगा, नहीं साहब, ऐसा नहीं होगा। देश का नुकसान होगा, देश की नाक कटेगी। और सबसे बड़ी बात, इससे पता चलेगा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार असुरक्षित है, इनसिक्योर है, डरी हुई है कि बीबीसी जैसी एक संस्था से वो डर गए कि आप उनके दफ्तर पहुंच गए इनकम टैक्स सर्वे करने। और लगातार हो क्या रहा है दोस्तों, पिछले आठ सालों से मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, कितनी गोदी मीडिया का इन्होंने इनकम टैक्स सर्वे किया है बताइए? कितनों पर इन्होंने इनकम टैक्स रेड मारी है? मिसाल देना चाहता हूं, जिस प्लेटफॉर्म के लिए मैं कंटेंट करता हूं न्यूज क्लिक, पहले उस पर ईडी की रेड मारी जाती है 114 घंटे तक, बात वहां नहीं रुकती है, फिर उन पर इनकम टैक्स की रेड मारी जाती है। उससे पहले याद कीजिएगा, भारत समाचार पर इनकम टैक्स raid, दैनिक भास्कर पर इनकम टैक्स रेड, और उससे भी पहले एनडीटीवी पर इनकम टैक्स रेड, क्विंट पर इनकम टैक्स रेड। इत्तेफाकन क्विंट और एनडीटीवी दोनों पर लगभग अडानी का कब्जा हो गया है। तो पहले इनकम टैक्स की रेड, परेशान करो पत्रकारों को, परेशान करो, और फिर उसके बाद उस पर कब्जा कर लो। ये हो रहा है दोस्तों, दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में ये हो रहा है। और बात वहां रुकी नहीं, वायर को कितना परेशान किया गया। एच डब्ल्यू न्यूज, एक और मंच जहां मेरा एक कार्यक्रम सुनिए सरकार आया करता था दोस्तों, वहां पर भी इनकम टैक्स की रेड मारी गई थी। स्वर्गीय विनोद दुआ जब जिंदा थे, उन पर देशद्रोह का केस भारतीय जनता पार्टी के एक नेता ने किया था। हिमाचल प्रदेश में उन्हें परेशान किया गया। यह बात अलग है कि बाद में उन्हें जीत हासिल हो गई। इत्तेफाकन विनोद दुआ भी एच डब्ल्यू न्यूज के लिए कार्यक्रम कर रहे थे और उन्होंने अपना एक कार्यक्रम किया था, उसको लेकर उन पर देशद्रोह का केस कर दिया गया था। लगातार ये हरकतें हो रही हैं दोस्तों, जो लोग सत्ता से सवाल करते हैं उन्हें इस तरह से परेशान किया जाता है। और मैं जो आपके सामने बैठा हूं दोस्तों, मुझ पर चौदह करोड़ की टैक्स चोरी का मुकदमा किया गया था। मैं लड़ा था, लगातार लड़ा था। आप में से कई लोगों को अंदाजा नहीं है कि वो कितने गंभीर मामले थे, क्योंकि मेरे परिवार को भी उसमें घसीटा जा रहा था। मैं लड़ा और मैं जीता। उसके बाद जब न्यूज क्लिक पर ईडी की रेड पड़ी तो पूरे एक दिन प्रवर्तन निदेशालय ने मुझे बिठाकर रखा था। मुझसे लगातार पूछताछ की गई। करीब छह घंटे तक मुझे जो पूछताछ की जा रही थी वो मुझसे लिखवाया भी जा रहा था।
कई चीजें मुझे उसमें कही गई थी, मगर उस पूछताछ में मुझसे क्या-क्या कहा गया था वो किसी और दिन बताऊंगा मैं आपको। यानी कि जो भी इस सत्ता से सवाल करे उसे इनकम टैक्स या ईडी के जरिए जो है डराया जाए, क्योंकि देखिए ईडी के जरिए पत्रकार ही नहीं, विपक्ष के नेता, चाहे वो नवाब मलिक हों, अनिल देशमुख हों, सत्येंद्र जैन हों, दो नेता एनसीपी के हैं मुंबई से और एक आम आदमी पार्टी के, ईडी के जरिए उन्हें परेशान करना, इनकम टैक्स के जरिए परेशान करना। मैं जानता हूं आप लोगों में से कई लोग क्या कह रहे होंगे कि भाई बीबीसी को डरने की क्या जरूरत है, अगर आपने कोई गुनाह नहीं किया है तो आप छूट जाएंगे। तो जो नफरती चिंटू या दिमाग से पैदल लोग ये बात कह रहे हैं, मैं उनसे कहना चाहूंगा कि प्रक्रिया ही सजा होती है, क्योंकि जब आप पर झूठे मामलों में सिर्फ इसलिए कि आप सत्ता से सवाल कर रहे हैं आप पर इनकम टैक्स के केसेस दर्ज किए जाते हैं ना, तो आपको हर छोटी छोटी चीज के लिए परेशान किया जाता है, एक एक पैसे के लिए परेशान किया जाता है। आपको हर हफ्ते या हर महीने जो है इनकम टैक्स के दफ्तर जाना पड़ता है और यह अपने आप में बहुत बड़ी परेशानी है। आप और हम सब काम करने वाले हैं। सरकार ऐसे ही हरकतों से, ऐसे ही एक्शन से, प्रक्रियाओं से हमें परेशान करती है और इसके अलावा कुछ नहीं। मैंने एक लंबे अरसे तक इसका सामना किया है। यह बात अलग है कि बाद में मैं जीत गया। और दोस्तों जब मैं जीता, आप जानते हैं अदालत ने क्या कहा? अदालत ने कहा कि जिन इनकम टैक्स ऑफिसर्स ने अभिसार शर्मा को परेशान किया है उन पर कार्रवाई की जाए। इतनी शानदार जीत थी मेरी। मुझे दो राय नहीं है कि अगर बीबीसी का इनकम टैक्स रिकॉर्ड साफ है तो उन्हें भी जीत मिलेगी, मगर यह प्रक्रिया लंबी चलेगी। दोस्तों मैं आपको बतलाना चाहता हूं, एक प्लेटफॉर्म जिसके लिए मैं कार्यक्रम किया करता था, अब नहीं करता हूं, उन पर भी इनकम टैक्स की रेड पड़ी थी। उनके संपादक को कितना परेशान किया जाता था यह मैं जानता हूं। नतीजा यह हुआ दोस्तों, मैंने उनके लिए कार्यक्रम करना छोड़ दिया, यह सोचकर कि कम से कम अब उन्हें परेशान नहीं किया जाएगा, क्योंकि उस मंच के लिए विनोद दुआ भी काम करते थे और मैं भी काम करता था। विनोद दुआ का स्वर्गवास हो गया, आप सब जानते हैं, वो हमारे बीच नहीं है। और अब से कुछ एक डेढ़ साल पहले मैंने उस मंच के लिए कार्यक्रम करना छोड़ दिया ताकि उन्हें आगे से कोई परेशान ना करे। यह है इनका खेल दोस्तों, इस तरह से परेशान किया जाता है, इस तरह से एक छोटी सी बात को लंबा खींचा जाता है, इस तरह से उन प्लेटफॉर्म्स को परेशान किया जाता है जहां पर मेरे जैसे पत्रकार अपनी बात रखते हैं।
ये लोग ये चाहते हैं कि मेरे लिए कोई जरिया ही ना बचे अपनी बात कहने का। मगर मैं आपको बता दूं, मेरे लिए जरिया बिल्कुल महत्वपूर्ण नहीं है। तुम लोगों ने ऐसे हालात बना दिए कि मुझे न्यूज चैनल्स छोड़ना पड़ा, मगर क्या मैं रुका? नहीं रुका। मैंने न्यूज क्लिक पर, एच डब्ल्यू न्यूज पर अपनी बात कही। एच डब्ल्यू न्यूज के लिए मैंने कार्यक्रम करना छोड़ दिया, मगर अब मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर अपनी बात आपसे कह रहा हूं, लगातार कहते रहूंगा। कल को अगर तुम यह भी बंद करवा दोगे तो मैं अपने फेसबुक चैनल पर जाकर अपनी बात कहूंगा, और कल को अगर तुम वो भी बंद करवा दोगे तो सड़क पर खड़े होकर समाचार आप तक पहुंचाने की कुव्वत, हिम्मत मैं रखता हूं, चुप नहीं होऊंगा। नमस्कार। स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता का समर्थन कीजिए, सच में मेरा साथी बनिए। बहुत आसान है दोस्तों, इस ज्वाइन बटन को दबाइए और आपके सामने आएंगे ये तीन विकल्प, इनमें से एक चुनिए और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिए।